बोलो Neeb Karori Baba महाराज की जय, परम पूज्य सिद्धि माँ की जय, भक्तवत्सल हनुमंत लाल की जय। भक्तजनों, मैं डॉक्टर उमेश वाजपेयी उपस्थित हूँ आपके समक्ष अपने महाप्रभु Neeb Karori Baba महाराज की अद्भुत लीलाओं का गुणगान करने के लिए। बाबा की मंदिर श्रृंखला का ही एक और वीडियो मैं आज आपको बना के आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूं। इससे पहले मैंने आपको अंडमान निकोबार द्वीप समूह के बारे में, शिमला के मंदिर के बारे में आपको बताया। आज की जो लीला है ये दिल्ली के जौनापुर मंदिर से जुड़ी हुई है। जौनापुर दिल्ली में उस समय एक जौनापुर गांव हुआ करता था जो मूल दिल्ली से काफी दूरी पर था, और वहां की जो भूमि थी वो चट्टानों से भरपूर भरी हुई थी। ये वही अरावली श्रृंखला है जो दिल्ली तक आई हुई थी और पूरी भूमि जो है जौनापुर के आसपास की चट्टानों से भरी पड़ी थी, ऊबड़ खाबड़। वहां पर पानी वानी का कोई साधन नहीं था। चारों तरफ जनता जो है वहां त्राहिमाम करती थी, दूर दूर से पानी लाते थे लोग और पानी की बहुत ही किल्लत थी। खेती का तो दूर दूर तक आप नाम भूल जाइए, जब पानी ही नहीं है तो खेती कहां से होगी। बाबा महाराज के लिए कुछ भी कठिन नहीं था, हनुमान जी के लिए क्या कठिन है। बाबा महाराज वहां घूमते घूमते विचरण करते हुए गए। उनको लगा कि दिल्ली के भक्तों के लिए हमें एक मंदिर स्थापित करना चाहिए और दिल्ली के आसपास के भक्तों की चिंता करके, उनकी तो लीला थी, एक साथ वो क्या-क्या सोचते थे। आसपास के भक्तों को पानी की वजह से बड़ी किल्लत थी, किसान खेती नहीं कर पाते थे, जानवरों के लिए पानी नहीं था, जीव जंतुओं के लिए पानी नहीं था। और महाप्रभु ने देखिए किस प्रकार से जाकर के जौनापुर गांव को चुना, जहां पर चट्टाने ही चट्टाने थी। गए और कहा कि यहां पर बोरिंग करिए, और लगभग 150-160 फीट गहराई पे बोरिंग करवाई प्रभु ने। लोग देखने वाले हैरत में थे कि वहां इससे पहले भी गवर्नमेंट ने, लोगों ने बड़े प्रयास किए, परंतु बोरिंग सफल न हुई। लेकिन प्रभु की कौन, आ, उनको कौन रोक सकता है और कौन अवरोध उनके सामने आ सकता है। बढ़िया बोरिंग हुई, जल निकला और उस जल से न केवल मंदिर निर्माण का कार्य पूर्ण हुआ, बल्कि आसपास के जीव जंतु, पशु पक्षी और खेती के कार्य में वह जल आने लगा। चारों तरफ जनता जय जयकार करने लगी और जौनापुर में प्रभु ने बहुत सुंदर मंदिर का निर्माण कराया, हनुमान जी का विग्रह स्थापित किया। प्रभु ने कहीं अपने बारे में उन्होंने अपनी कोई मूर्ति के लिए किसी से नहीं कहा, सदैव हनुमान जी की स्थापना की। लेकिन कालांतर में उनके शरीर त्यागने के बाद उनके भक्तों ने ऐसा कोई मंदिर नहीं रहा जहां प्रभु को विराजमान न किया।
वो क्षेत्र पंजाबी बाहुल्य क्षेत्र है, दिल्ली के आसपास ज़्यादातर पंजाबी लोग हैं, उनका भी प्रभु ने बड़ा ध्यान रखा और शेरा वाली माता दुर्गा का भी उन्होंने वहाँ पर प्राण प्रतिष्ठा कराई, मंदिर स्थापना कराया। आज दिल्ली के मंदिरों में बाबा महाराज का जौनापुर मंदिर बहुत ही प्रसिद्धि प्राप्त है और बाबा महाराज के अनन्य भक्त वहाँ जा कर के अपने जीवन को धन्य बनाते हैं। भंडारा होता है, प्रसाद वितरण होता है। तो यदि आप दिल्ली के आसपास के रहने वाले हैं तो बाबा महाराज के जौनापुर मंदिर में जा कर के आप अपना मत्था टेक सकते हैं और प्रभु की कृपा को प्राप्त कर सकते हैं। तो आज की आपको प्रभु की यह लीला कैसी लगी, यह मंदिर स्थापना की घटना कैसी लगी, आप कमेंट बॉक्स में जाके अवश्य बताइएगा, मेरा उत्साहवर्धन होगा। बोलो Neeb Karori Baba महाराज की जय, परम पूज्य सिद्धि माँ की जय, भक्तवत्सल हनुमंत लाल की।